हेलो दोस्तों, मेरा नाम है R D Singh और अभी हम सीख रहे हैं फॉरेक्स ट्रेडिंग के बारे में। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले यार मेरे पास एक इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, वो मैं शेयर कर देता हूँ आप लोगों के साथ। ये मुझे एक मेल, मुझे नहीं आया है, मेरे एक फ्रेंड को मेल आया है आई सी आई सी आई बैंक से, तो आप इसको पढ़ सकते हैं। तो ये जो है अब लग रहा है कि इंडियन बैंक्स ने जो है हाथ डालना चालू कर दिया है ऐसे लोगों पे जो ट्रेडिंग कर रहे हैं और पैसा जो है बाहर ब्रोकर्स के पास भेज रहे हैं। इस मेल में क्लियरली मेंशन है कि आप जो है forex trading, binary binary trading या फिर इलीगली किसी भी काम के लिए जो है पैसा बाहर नहीं भेज सकते। तो ये आई सी आई सी आई बैंक से आया है, तो अब जो है ये बाकी बैंक से भी जो है ऐसा हो सकता है। तो मैंने पहले भी बता दिया था, वीडियो सीरीज से स्टार्ट हुई थी कि ये इलीगल है, अगर आप पकड़े गए तो बहुत बुरे तरीके से फंसोगे। और जो है नॉन बेलेबल जो है इसकी रूल्स जो है नॉन बेलेबल है, अगर पुलिस ने आपको पकड़ लिया तो आपको छुड़वाने में कोई नहीं आ सकता। तो इस चीज़ का बहुत अच्छे से ध्यान रखना, उसके बाद ही जो है इस मार्केट में एंटर होना। तो अब वीडियो स्टार्ट करते हैं, how to install MetaTrader four on P C and what is MetaTrader four. तो एम टी फोर क्या है? एम टी फोर किसी भी प्रोग्राम को रन कराने के लिए हमें एक सॉफ्टवेयर चाहिए होता है। अगर हम कोई गेम खेल रहे हैं तो प्ले स्टेशन पे जैसे, तो वो जो सी डी प्ले स्टेशन की बनी है तो वो प्ले स्टेशन पे ही चलेगी। अगर कंप्यूटर के लिए कोई गेम है तो वो कंप्यूटर पे ही रन करेगी। इसी तरीके से एक सिस्टम को रन कराने के लिए जो है ये MetaTrader फोर है। हर प्रोग्राम को रन कराने के लिए जो है कोई ना कोई प्रोग्राम बना होता है। किसी भी सेटअप को रन कराने के लिए अगर इंडियन स्टॉक्स में हम ट्रेडिंग कर रहे हैं तो वहाँ पर जो है एक अलग प्लेटफॉर्म बना हुआ है। इसी तरीके से फॉरेक्स में ट्रेडिंग कराने के लिए काफ़ी सारे प्लेटफॉर्म्स हैं, उनमें से एक जो है वो है MetaTrader फोर। तो I hope आपको ये चीज़ समझ में आई होगी कि MetaTrader फोर क्या है। अब चलते हैं यार, लॉगिन करते हैं अपने अकाउंट पे, ये देखते हैं हम कि MetaTrader फोर को जो है हम इंस्टॉल कैसे कर सकते हैं। ये वेबसाइट पे हमने लास्ट वीडियो में अकाउंट बनाया था, तो इस अकाउंट को हम लॉगिन कर लेते हैं और देखते हैं कहाँ से जाके हमें डाउनलोड करना है और कहाँ से हमें इस MetaTrader फोर को इंस्टॉल करना है। सारे के सारे MetaTrader फोर सेम ही रहते हैं। अगर आप गूगल पे जाके टाइप करेंगे कि MetaTrader M T four download करके लिखेंगे तो इसकी ऑफिशियल वेबसाइट आ जाएगी। अगर आप अपने ब्रोकर का MetaTrader फोर डाउनलोड करना चाहते हैं तो आपको अपने ब्रोकर पे लॉगिन करना पड़ेगा। जैसे कि ये मैंने अभी अपने ब्रोकर पे लॉगिन किया है और लास्ट वीडियो में हमने अकाउंट बनाना देखा था। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो जाके उस वीडियो को देखिए। तो ये हमने लॉगिन कर लिया, अपने वेब पेज पे हम आ गए हैं, इसकी वेबसाइट के डैशबोर्ड पे हम आ चुके हैं। हम यहाँ से क्लिक करेंगे ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म। ये हमने जैसे ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म पे क्लिक किया, ये देखिए काफ़ी सारे प्लेटफॉर्म्स आ चुके हैं। आप MetaTrader फोर जो है एंड्रॉयड के लिए भी डाउनलोड कर सकते हैं, MetaTrader फाइव भी डाउनलोड कर सकते हैं और वेब ब्राउज़र में भी जो है ट्रेडिंग कर सकते हैं। बट अभी जो है हम MetaTrader फोर पे ट्रेडिंग करेंगे और फ्यूचर में भी जो है MetaTrader फोर को ही देखेंगे। इसके अलावा अगर हम यूज़ करेंगे तो ट्रेडिंग व्यू जो साइड है उसको हम यूज़ कर सकते हैं, बट ट्रेड प्लेस करने के लिए हमें जो है MetaTrader फोर की ही ज़रूरत होगी। तो हम इसको डाउनलोड कर लेते हैं यहाँ से, डाउनलोड फॉर विंडोज़। ये यहाँ से अभी डाउनलोड हो जाएगा इस लैपटॉप में।
ये डाउनलोड हो रहा है, ये इसको इंस्टॉल करते हैं। यहाँ से मैंने क्लिक किया, देखते हैं कितनी देर ये लगाएगा। और यहाँ पर देखिए पचास डॉलर अभी भी शो नहीं हुए हैं क्योंकि मैंने जो है अपनी आइडेंटिटी कंफर्म नहीं किया और अब तक जो है फ़ोन नंबर भी मैंने कंफर्म नहीं किया, इसलिए जो है ये शो नहीं हो रहा है ये फिफ्टी डॉलर। जैसे ही आप ये दो ऐप्स को कंप्लीट कर लेंगे, कंफर्म आइडेंटिटी और फ़ोन नंबर को कंफर्म कर लेंगे, आपके अकाउंट में पचास डॉलर भी शो हो जाएंगे। अब इसको किया हमने यहाँ से फिनिश और ये MetaTrader फोर जो है हमारे पीसी पे जो हो चुका है इंस्टॉल। ये देखिए ये रहा एफ बी एस फोर। तो इसको हमने डबल क्लिक किया। तो हर ब्रोकर का जो है एक अपना MetaTrader फोर बना हुआ, एम टी फोर सेम रहेगा बट उनका जो है लोगो रहता है। जैसे कि अभी एफ बी एस का है तो एफ बी एस का लोगो रहेगा, बट अंदर के जो फीचर्स हैं सबके जो है एम टी फोर के सेम ही रहते हैं, किसी का भी जो है एम टी फोर अलग नहीं होता। और इसके अलावा आप जो है ऑफिशियल वेबसाइट से जाके भी इसको जो है डाउनलोड कर सकते हैं अगर करना चाहें तो। अब इस पर लॉगिन कैसे करना है, तो लास्ट वीडियो में हमने वन ट्वेंटी थ्री का जो है हमने बोनस जो लिया था उसमें जो है हमें लॉगिन डिटेल मिली थी। लॉगिन डिटेल क्या थी, वो ये थी। अभी इस अकाउंट पे जो है हम लॉगिन करते हैं तो इस पर सर्वर देखिए, सर्वर कौन सा है, F B S real ten server है। ये लॉगिन कैसे करना है, जिस टाइम पे हमने इसको इंस्टॉल किया उसी टाइम पे ये देखिए पूछ रहा है एफ बी एस के कौन से सर्वर पे आपको लॉगिन करना है। अगर ये डेमो होता, अगर मैं डेमो पे फॉर एग्जांपल के लिए अकाउंट बनाता हूँ, यहाँ से क्रिएट करता हूँ, जैसे कि ये देखिए अब जो है मुझे यहाँ से मैं अकाउंट बना सकता हूँ, जो सा चाहे वो अकाउंट बना सकता हूँ। डेमो, ई सी एन बनाना चाहूँ, अनलिमिटेड बनाना चाहूँ, ज़ीरो स्प्रेड बनाना चाहूँ, कोई सा भी बना सकता हूँ। यहाँ से मैंने ओपन किया, अब ये जो है मुझे डेमो की डिटेल मिल जाएगी। ये देखिए यहाँ से जो है ये बता रहा है सर्वर कौन सा है, फ्री डेमो है आपका। देखिए फ्री डेमो ये वाला है, इसमें जो है ये लॉगिन डिटेल डलेगी। और अभी जो है हमने लास्ट वीडियो में सीखा था कि हमने अकाउंट बनाया था एक सौ तीस डॉलर जिसमें हमें बोनस मिला था, उसका अकाउंट नंबर क्या है, उसका अकाउंट नंबर ये है। और सर्वर कौन सा है, सर्वर है टेन। ये देखिए यहाँ पर हमने क्लिक किया ऊपर, ये यार ये टाइप नहीं, पता नहीं क्या दिक्कत है, ये कॉपी नहीं हुआ, ये पेस्ट नहीं करने दे रहा है इस पर, और मैं जो है मेरा मन नहीं कर रहा है टाइप करने का, तो मैं ये डेमो वाला, ये यार ये डेमो वाला भी नहीं कॉपी करने दे रहा, ये लिखना ही पड़ेगा। पासवर्ड भी देख लेते हैं, अगर पासवर्ड को चलिए पेस्ट करने दे दिया इसने। और ये अकाउंट नंबर हम लिख देते हैं सिक्स फोर टू वन। और ये जो है गलती से यहाँ पर अब जो है मैं डेमो पे लॉगिन कर रहा हूँ, तो अब देखिए ये डेमो मैंने सिलेक्ट कर लिया, six four six four two one six four two one. उसके बाद क्या है, six four two one six eight seven six eight seven six eight seven. ये मैंने फिनिश किया और ये मेरा अकाउंट जो है ओपन हो जाएगा। तो आप जिस टाइम पे लॉगिन करें इस बात का ध्यान रखें कि आपने जो है अपना सर्वर ठीक से चूज़ किया है कि नहीं किया।
Incoming mail.
और अगर आप फ़ोन में एम टी फोर डाउनलोड करके चला रहे हैं तो आपको वहाँ पर मेंशन करना होगा ये I P, ये जो I P है ये आपको मेंशन करना होगा, तो वहाँ पर, या फिर आपको टाइप करना होगा F B S free demo, तो आपका जो है वहाँ पर शो हो जाएगा।
तो I hope आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी, ये बात समझ में आ गई होगी कि किस तरीके से एम टी फोर को हमें यूज़ करना है। अब आने वाली वीडियोस में हम देखेंगे कि भैया इसमें और क्या-क्या फीचर्स हैं, हम किस तरीके से वर्क कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ पर ट्रेड पे हम आए तो ये देखिए हज़ार डॉलर का हमारा बैलेंस आ चुका है, जो कि हमने फ्री डेमो में डाला था। तो ये I hope आपको ये टॉपिक क्लियर हुआ होगा किस तरीके से हमें इंस्टॉल करना है और ये क्यों हम यूज़ करते हैं। अब चलते हैं यार अपने क्वेश्चंस के ऊपर। लास्ट वीडियो में कुछ क्वेश्चंस थे यार, ये सबसे पहले ये लास्ट वीडियो का एक क्वेश्चन था, इसका जो है मैंने आंसर गलत दे दिया था और मुझे किसी ने टोका भी नहीं। तो ये क्वेश्चन था स्टॉक मार्केट के ऊपर। जब ये मैंने बाद में पढ़ा तो मुझे बाद में ध्यान आया भैया ये क्वेश्चन पूछा गया था स्टॉक मार्केट के ऊपर, जल्दबाजी में मैं बता नहीं पाया था, मैंने फॉरेक्स के ऊपर बता दिया। मेरा डाउट है स्टॉक मार्केट के ऊपर, फॉरेक्स में हम ट्रेड कभी भी क्लोज कर सकते हैं, चाहे कोई बायर हो या ना हो, क्रिप्टो करेंसी में भी ऐसा होता है। तो ये स्टॉक मार्केट के ऊपर पूछ रहे थे भाई कि स्टॉक मार्केट में भी ऐसा ही होता है, अगर हमने हज़ार क्वान्टिटी बाय की है किसी भी एक्स वाई जेड स्टॉक की, जैसे I T C हो गया फॉर एग्जांपल के लिए, I T C के हमने हज़ार स्टॉक बाय किए दो सौ पचास में, अब हमें उन्हें दो सौ साठ में सेल करना है। हमने जो है आपके क्वेश्चन का आंसर है तो भैया हमें स्टॉक मार्केट में बायर्स चाहिए होते हैं या सेलर्स चाहिए होते हैं। अगर आपको अपना स्टॉक सेल करना है तो आपको जो है वहाँ पर उस अमाउंट पे सेलर अवेलेबल होना चाहिए, तभी आपका स्टॉक जो है सेल हो पाएगा। जैसे आपने हज़ार स्टॉक लिमिट मार दी कि जो है दो सौ साठ पे क्लोज हो जाएगा, आपने दो सौ पचास पे बाई किया, आपने बोला कि दो सौ साठ पे वो ऑर्डर जो है क्लोज हो जाना चाहिए। अगर वहाँ पर बायर जो है आपने उस टाइम पे सेल किया तो उस टाइम पे बाय करने वाले अगर पचास या बंदे ही है तो वो खाली सौ ही आपकी क्वांटिटी सेल हो पाएगी, बाकी जो क्वांटिटी आपकी पेंडिंग में चले जाएगी। जैसे ही और बायर्स आएंगे या सेलर्स आएंगे उस टाइम पे जाके जो है आपकी वो क्वांटिटी सेल होगी, उससे पहले नहीं होगी। इसमें जो है बायर एंड सेलर हमें दोनों चाहिए होते हैं, तभी जो है हम स्टॉक मार्केट में अपना जो हमने ऑर्डर प्लेस किया है, जो हमारा स्टॉक है उसको सेल कर पाते हैं। अब चलते हैं, हमारा पहला क्वेश्चन क्या है। आरडी भाई x M broker cheater broker है, ये क्लाइंट के साथ चीट करता है, तो प्लीज़ एक्स एम सजेस्ट मत, ये बाकी X N S S F B S अच्छा है। संदीप कुमार भाई मेरे साथ तो ये एफ बी एस ने भी घपला किया और एक्स एन एस ने भी घपला किया, बट ये इनकी टर्म्स एंड कंडीशंस होती हैं जिसको अगर हम फॉलो नहीं करते तो भैया ये इसमें जो है आप ना एक्स एम को कह सकते हैं, ना एफ बी एस को कुछ कह सकते हैं, ना एक्स एन एस को कुछ कह सकते हैं। वो मैं आने वाली वीडियोस में ये वो चीज़ें भी क्लियर करूँगा कि किस तरीके से मुझे लगा था कि मेरे साथ स्कैम हुआ है, बट वो उनकी टर्म्स एंड कंडीशंस थी, पॉलिसीज़ थी जिसमें जो है फंस गए थे। और एक्स एम भैया मैं इसलिए प्रमोट कर रहा हूँ, मैं जो है इनके एफिलिएट से मेरी डायरेक्ट बात है, अगर इनके साथ कोई घपला होता है तो मैं इनको जो है, पहली बात तो मैं जिस भी ब्रोकर को प्रमोट करता हूँ उनसे जो है पहले बात कर लेता हूँ, जिससे जो है अगर मेरे साथ कोई क्लाइंट है, मेरा कोई क्लाइंट है, उसके साथ चीट ना हो सके। इसलिए जो है मैं ब्रोकर से डायरेक्ट पहले बात कर लेता हूँ कि भाई मेरे जितने भी क्लाइंट्स हैं उनके साथ कुछ भी स्कैम नहीं होना चाहिए। और एक्सएम ब्रोकर के साथ मैं वर्क कर चुका हूँ, ऐसा नहीं है मैंने वर्क नहीं किया। काफ़ी अच्छा ब्रोकर है, थोड़ी कमीशन ज़्यादा है लेकिन स्प्रेड जो है इसकी थोड़ी सी ज़्यादा रहती है, बट इसके अकाउंट टाइप के ऊपर है। कुछ अकाउंट्स हैं जिनमें जो है स्प्रेड बहुत कम है, आप वो यूज़ कर सकते हैं और आप इसको स्कैम नहीं कह सकते। अगर आपके पास कोई प्रूफ है तो उसको शो कीजिए, जो है मैं मैं खुद एक्सपोज करूँगा। आप जो है वो प्रूफ मुझे शो कीजिए तो मैं इस ब्रोकर को मैं खुद एक्सपोज करूँगा, बट आपको प्रूफ शो कराना पड़ेगा। बिना खाली आप बातों पे आके या किसी के सुनने से आप ये चीज़ नहीं कह सकते, ये बात नहीं कह सकते कि ये ब्रोकर जो है स्कैम है। बाकी चलते हैं अब अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है भाई पाँच सौ के फॉरेक्स अकाउंट पर कितना लीवरेज बेस्ट है? लीवरेज तो भैया जितना मर्जी रख लो, लीवरेज से कोई मैटर नहीं करता। मैटर करता है आपका लॉट साइज़ कितना है जब आप ट्रेड मार रहे हो। और पाँच सौ डॉलर के लॉट साइज़ पे आप ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन का लॉट रख सकते हो, बहुत बढ़िया है। और ये क्वेश्चन यार मुझसे बहुत पूछा गया है, क्या एफ बी एस एक ये जो एक सौ तेईस बोनस से हम हुआ प्रॉफिट विदाउट डिपॉजिट किए विड्रॉल हो जाता है? यार फ्री के चक्कर में इतना कंफ्यूज हो रखे हो। अगर आप रियल में अर्निंग करना चाहते हो तो अगर आपको थोड़ा सा पैसा लगाना भी पड़ रहा है तो आप क्यों टेंशन ले रहे हो? अगर आपने एक सौ तेईस डॉलर से हज़ार डॉलर बना लिए और उसके बाद अगर थोड़ा सा आपको डिपॉजिट करना भी पड़ रहा है तो क्या दिक्कत है, डिपॉजिट कर लो यार। आपने तो लॉन्ग टर्म के लिए खेलना, अगर आप सट्टा खेलना चाहते हो तो यार बाइनरी में खेलो, यहाँ पर जो है सट्टा नहीं चलता है। बाकी एक सौ तीस बोनस हो गया, ये पचास डॉलर का बोनस हो गया, ये एफ बी एस पे या इसके कॉन्टेस्ट हो गए। ये मैं इसलिए सजेस्ट कर रहा हूँ, जैसे अभी रियल पे आ जाता है, ये मैं इसलिए सजेस्ट कर रहा हूँ लोगों को क्योंकि ये डेमो से तो अच्छे हैं एटलीस्ट। आप इस चीज़ पे जाइए कि ये डेमो से तो एटलीस्ट अच्छे हैं। आपको जो जिस टाइम पे आप खेलोगे तो थोड़ा सा इंटरेस्ट आएगा। डेमो पे जो है कोई इंटरेस्ट नहीं आता। अगर आपके अकाउंट में हज़ार डॉलर पड़े हैं तो आप लॉट साइज़ इतना बड़ा मार देते हो कि आपका अकाउंट जो है पाँच से दस मिनट के अंदर साफ़ हो जाता है और आपको कोई फ़र्क पड़ता भी नहीं है। बट इसमें क्या होगा, ये बोनस आपको दोबारा नहीं मिलेंगे, तो एक तरीके से आपको जो है खेलने के लिए एक जज्बा सा रहेगा कि हाँ यार मुझे खेलना है और मुझे जो है इस अकाउंट को आगे लेके जाना है। और आप प्रैक्टिकली वे में खेलोगे तो इस अकाउंट को आगे लेके जाओगे। और इनके बोनसेस जो हैं यार, इनकी टर्म्स एंड कंडीशंस थोड़ी सी हाई होती हैं, बट ऐसा नहीं है कि आप विड्रॉल नहीं कर सकते, आप विड्रॉल कर सकते हो। मैं जो है एरेक्स, अगर बाइनरी ब्रोकर की बात की जाए, एरेक्स पे मैंने आज तक एक भी रुपया डिपॉजिट नहीं किया, बट उससे जो है मैं बहुत बार विड्रॉल ले चुका हूँ। बाइनरी ब्रोकर से बिना डिपॉजिट किए फंड लेना बहुत बड़ी बात हो जाती है। और ये तो फॉरेक्स है, इसमें तो आप बहुत ईजिली ले सकते हो, ऐसा नहीं है कि ये विड्रॉल नहीं देगा। बस वही है, इसकी टर्म्स एंड कंडीशन थोड़ी सी ज़्यादा हाई है, because आपको जो है फ्री में जो है डिपॉजिट किए मिल रहा है। बट अगर आप इसका कॉन्टेस्ट विन करते हो तो आपको डिपॉजिट भी नहीं करना पड़ेगा। आप कॉन्टेस्ट विन कीजिए, आप फ्री में जो है जो है फंड ले जाइए और हर वीक जो है इसका कॉन्टेस्ट आता है। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन में। सर मैं I Q option पर ट्रेडिंग कर रहा हूँ दो साल से, मैं सोच रहा हूँ कि एक्सपर्ट ऑप्शन में ट्रेडिंग करूँ, एक्सपर्ट एक्सपर्ट ऑप्शन सही है? तो यार ये पहली बात तो यार ये फॉरेक्स की ट्रेडिंग चल रही है और ये जो है बाइनरी के पीछे लोग पड़े हुए हैं, और एक्सपर्ट ऑप्शन तो भाई स्कैम है, उससे जितना दूर हो सके हो जाइए। और अंधों में राजा काना जो कहते हैं वो है I Q option. I Q option जो है उसमें जो है इन सारे स्कैमर्स के अंदर जो है जितने भी बाइनरी ऑप्शंस के प्लेटफॉर्म्स हैं उनमें सबसे ठीक जो है वो है I Q option. I Q option से बढ़िया कोई नहीं है, बट है वो भी जो है मैनिपुलेशन करता है, स्कैम्स करता है। जो बाइनरी ऑप्शन का काम होता है वो सारे के सारे जो है I Q option करता है। बाकी जो है एक्सपर्ट ऑप्शन क्लियर स्कैम है, उसका जो है मैं रिव्यू डाल चुका हूँ, आप मेरे चैनल पे एक्सपर्ट ऑप्शन की वीडियो देख सकते हैं जिसमें जो है मैंने उसको एक्सपोज किया है और प्रूफ्स के साथ एक्सपोज किया है। अब चलते हैं अगला क्वेश्चन, कोई है नहीं है जी? तो यहीं पर यार हमारा ये क्लियर हो गया है, हमारे क्वेश्चन सारे के सारे ख़त्म हो गए हैं। अगर आपके पास और कोई क्वेश्चन है तो यार पूछिए कमेंट सेक्शन में, तो मैं उसको जो है अगली वीडियो में लेके आऊँगा उस कमेंट को, और उस कमेंट का जो है आंसर करने की ट्राई करूँगा। और जो है आने वाली वीडियोस में अब जो है हमने जो है ये सीख लिया है एम टी फोर को इंस्टॉल करना, तो आने वाली वीडियोस में जो है जितना भी हम सीखेंगे तो हम जो है अपने अकाउंट पे सीख पाएंगे, क्योंकि मैंने जो है एम टी फोर इंस्टॉल करना सिखा दिया है। और अगले वीडियो से जो है हम जो है इसके जितने भी बेसिक टॉपिक्स हैं, बेस करेंसी हो गई, स्प्रेड हो गया, लीवरेज हो गई, ये सब जो है हम कवर कवर करेंगे। उसके बाद जो है हम रिस्क मैनेजमेंट पे बात करेंगे और उसके बाद जो है हम टेक्निकल एंड फंडामेंटल एनालिसिस सीखेंगे, कुछ पैटर्न सीखेंगे। मिलते हैं अब अगली वीडियो में।